Good morning everybody, success point Deoband में आपका फिर से स्वागत है। आज की इस वीडियो में हम करते हैं भारतीय संविधान के जो विभिन्न परीक्षाओं में पूछे गए क्वेश्चंस हैं उनकी आज हम पार्ट फर्स्ट करने वाले हैं। इसमें हमने एक बहुत ही क्वेश्चन का कलेक्शन तैयार किया है, तो इसमें chapter wise one by one हम सभी क्वेश्चन करने की कोशिश करेंगे। देखना आप सभी इनको साथ साथ नोट करते रहिए। ये सभी क्वेश्चन हमने जो ऑप्शन थे वो चार नहीं लिखे, उनके सामने उनका डायरेक्ट आंसर ही लिखा। तो शुरू करते हैं। देखना क्वेश्चन है <clears throat> पहला, संविधान के किस भाग में तीन सोपानों में पंचायत पंचायत बनाने की सिफारिश की गई है? तो भाग नंबर किस में है? पार्ट नाइन में। संविधान के भाग कितने होते हैं? जैसे बाईस भाग हैं, उसमें से भाग नौ ये पंचायती राज से संबंधित है या लोकतांत्रिक विकेंद्रीकरण से। सोपान बोलते हैं इसके टीयर्स कितने हैं या कितने ये स्तर में बना हुआ है, स्तर कितने स्तरों में बना हुआ है। तो ये तीन सोपानों में या तीन स्तर में बना हुआ है, बलवंत राय मेहता समिति। तो ये क्वेश्चन आया हुआ है, हमने डायरेक्ट उसके सामने उसका आंसर ही लिख दिया क्वेश्चन के। क्योंकि अगर चार ऑप्शन लिखते हैं स्पेस ज़्यादा होता है, वीडियो ज़्यादा बड़ी बनती है, तो हम क्वेश्चन ज़्यादा कवर करेंगे और उसमें आंसर लिखते रहेंगे साथ साथ। दूसरा क्वेश्चन आया हुआ है, पंचायती राज किस सूची में शामिल है? तो राज्य सूची में शामिल है। ये जो सूचियां हैं कौन सी अनुसूची में संविधान में, जैसे आ, कितनी अनुसूची में? बारह बारह अनुसूची में, उसमें से सातवीं जो अनुसूची है, सातवीं सातवीं ये अनुसूची सूचियों से संबंधित है। इसमें तीन प्रकार की लिस्ट दी हुई है, सूची दी गई है, संघ सूची, राज्य और समवर्ती सूची। संघ सूची पर कानून केंद्र सरकार बनाती है, राज्य सूची पर राज्य सरकार बनाती है और समवर्ती पर दोनों बनाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, वह राज्य जहां पंचायती राज प्रायोगिक रूप से लागू किया गया था, आंध्र प्रदेश में। देखना वैसे तो पंचायती राज के आंसर चार होते हैं। अगर ये क्वेश्चन आता है कि पंचायती राज दो अक्टूबर को सन नाइनटीन फिफ्टी नाइन को कहाँ राजस्थान में लागू किया गया था, नागौर में। नागौर यहाँ का जिला था, नागौर में, राजस्थान में हो गया नागौर, ये राजस्थान में। लेकिन आंध्र प्रदेश में इससे भी पहले प्रायोगिक रूप से लागू किया गया था। क्वेश्चन आता है कि तिहत्तरवां संविधान संशोधन किससे संबंधित था? तो तिहत्तरवां संविधान था पंचायती राज से, जिसमें ग्यारहवीं अनुसूची जोड़ी गई थी, तब ये मध्य प्रदेश में लागू किया गया था। और क्वेश्चन अगर आता है कि पंचायती राज अपनाने वाला कौन सा पहला भारत का राज्य, उसका आंसर गुजरात आ जाएगा। देखना चार आंसर हैं इसके क्वेश्चन के, चारों अलग अलग। अगर ये आता है कि प्रायोगिक रूप से कहाँ पर, एक्सपेरिमेंटली आंध्र प्रदेश में, और लागू कहाँ पर किया गया था, तब ये राजस्थान में आएगा, ये नाइनटीन फिफ्टी नाइन में दो अक्टूबर को। और <clears throat> इससे पहले ही फिफ्टी सिक्स और फिफ्टी सेवन में कहाँ पर, आंध्र प्रदेश में। और एक आता है कि तिहत्तरवां संविधान संशोधन जो उन्नीस सौ बानवे में हुआ था, नाइनटीन नाइन्टी थ्री में लागू हुआ, तब ये मध्य प्रदेश में लागू किया गया था। और गुजरात में इसे पहले ही अपनाया गया था खुद से ही, गुजरात ने स्वयं अपनाया था इसको। तो इसके चारों आंसर अलग अलग हैं, आप ये चारों नोट कर लीजिएगा, अगली स्लाइड में हमने समझाया हुआ है।
आंध्र प्रदेश में प्रायोगिक रूप से लागू हुआ, राजस्थान में सरकार ने लागू किया इसको दो अक्टूबर को, और तिहत्तरवां संविधान संशोधन जब लागू ये हुआ था कंप्लीट, उसके बाद में ये मध्य प्रदेश में लागू किया गया और गुजरात में इसको स्वयं ने ही अपनाया था। तो अगर क्वेश्चन आया ना कि आ, कौन सा राज्य जिसने पंचायती राज अपनाया था, आंसर हम गुजरात लगाएंगे। चारों क्वेश्चन अलग अलग हैं। नेक्स्ट देखिएगा इसमें <clears throat> वह कौन सा राज्य जिसमें दो अक्टूबर 1959 को सबसे पहले, है ना, सबसे पहले त्रिस्तरीय पंचायती राज प्रणाली लागू की गई थी राजस्थान में। राजस्थान के कौन से जिले में की गई थी? नागौर में की गई थी, ये नागौर। ओके, नेक्स्ट, भारत में पंचायती राज प्रतिनिधित्व करता है शक्तियों का विकेंद्रीकरण, डिसेंट्रलाइजेशन ऑफ पावर्स, या लोगों की हिस्सेदारी या सामुदायिक विकास, मतलब सब मिलजुल कर विकास जो करते हैं या लोगों की हिस्सेदारी। जैसे तीन स्तर होते हैं, सबसे ऊपर कौन सा होगा? जिला स्तर पर, फिर ब्लॉक स्तर पर, फिर ग्राम, सब ये होती है ग्राम पंचायत, जिसके अब इलेक्शन भी होने वाले हैं उत्तर प्रदेश में। तो यहाँ तो ग्राम पंचायत, यहाँ पर क्या होता है ब्लॉक, और यहाँ पर क्या जिला स्तर पर होगी। तो तीन स्तरीय होता है। बलवंत राय मेहता समिति ने इसकी सिफारिश दी थी। देखना इससे संबंधित जैसे <clears throat> एक आता है क्वेश्चन, राष्ट्रीय पंचायती दिवस हम कब मनाते हैं? तो ये चौदह चौबीस अप्रैल को मनाते हैं हम। चौबीस अप्रैल उन्नीस सौ तिरानवे से हमने ये पूरे भारत में मनाना शुरू किया था, जब तिहत्तरवां संविधान संशोधन हुआ था। देखना कभी आप दो अक्टूबर लगाएं, दो अक्टूबर नहीं, चौबीस अप्रैल, चौबीस अप्रैल उन्नीस सौ तिरानवे को तिहत्तरवां संविधान संशोधन <clears throat> लागू होने के बाद में इसे किया था। तो क्योंकि इसी दिन इसका कारण दिया चौबीस अप्रैल उन्नीस सौ चौरानवे, तिरानवे में कानून बनाए, चौरानवे में उसी डेट में हमने पूरे भारत में फिर लागू किया। तो उन्नीस सौ चौरानवे संविधान का तिहत्तरवां संविधान संशोधन अधिनियम उन्नीस सौ बानवे के माध्यम से पंचायती राज संस्थाओं को संवैधानिक दर्जा प्राप्त हुआ था, है ना। तो क्या लगाएंगे हम इसमें? पंचायती राज दिवस चौबीस अप्रैल को। देखिएगा प्रमुख समितियां, इससे संबंधित कौन कौन सी समिति हैं? बलवंत राय मेहता समिति जिसकी वर्तमान में सिफारिश चल रही है, ये त्रिस्तरीय होता है, तीन स्तर पर। पहले स्तर पर क्या होगा? ग्राम पंचायत, दूसरे पर ब्लॉक और तीसरे पर जिला परिषद। हम पहले पर जिला परिषद भी बोल सकते हैं, उसके छोटा फिर होता है पंचायती राज क्षेत्रीय समिति, इसका नाम एक और भी होता है क्षेत्र पंचायत, क्षेत्रीय पंचायत, है ना। हम दूसरी भाषा में इसको ब्लॉक बोलते हैं, जैसे ब्लॉक प्रमुख बनते हैं। और तीसरा क्या हो जाएगा ग्रामीण स्तर पर ग्राम पंचायत, जिसका ग्राम प्रधान बनते हैं, ये तो ग्राम प्रधान बनते हैं और इसके ब्लॉक प्रमुख बनते हैं और इसके जिला परिषद के अध्यक्ष बनते हैं। तो बलवंत राय मेहता समिति की <coughs> सॉरी सिफारिशें त्रिस्तरीय बनाई गई थी, थ्री टियर्ड, है ना, थ्री टियर्ड, त्रिस्तरीय। तो ये तीन स्तर होते हैं। दूसरी इससे संबंधित है अशोक मेहता समिति। अशोक मेहता समिति का गठन उन्नीस सौ सतहत्तर में होता, अठहत्तर में अपनी रिपोर्ट प्रस्तुत की थी और इसमें द्विस्तरीय, इसको ड्यूअल जो टीयर होते हैं उस पर लागू करने की बात की है। हालांकि अभी तक ये लागू नहीं हुई।
अच्छा, एक है इसमें जीवी के राव समिति, बस एक नाम याद रखिए, राव समिति, ये भी इसी से संबंधित है। उन्नीस सौ पिचासी में समिति बनी थी, हालांकि ये समिति पूरी तरीके से लागू नहीं इनकी सिफारिश है। और एक डॉक्टर एल एम सिंघवी समिति 1986 में बनी थी। क्वेश्चन आता है कि ये निम्नलिखित में से कौन सी समिति पंचायती राज से संबंधित नहीं है, तो ऑप्शन कुछ ऐसे ही होंगे, लेकिन वर्तमान में बलवंत राय मेहता समिति की सिफारिशें लागू हैं और ये त्रिस्तरीय होती है। ये क्वेश्चन बहुत बार पूछा गया है। नेक्स्ट देखिएगा आप, पंचायती राज का प्रमुख उद्देश्य क्या है? लोगों को विकास मूलन प्रशासन में भागीदारी का योग्य बनाना, मतलब ग्रामीण स्तर पर जो विकास होता है, विकास का एक इसका लक्ष्य होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया है, वह राज्य जिसने सबसे पहले पंचायती राज स्वीकार किया था। देखना आपको पता है ना कि पंचायती राज लागू होना अलग है और स्वीकार होना अलग है। ये क्वेश्चन आए हुए हैं कि पंचायती राज कब स्वीकार किया गया था, ये गुजरात में स्वीकार किया है यहाँ पर। दूसरा, भारत में पंचायती राज व्यवस्था सर्वप्रथम राजस्थान और किस राज्य में प्रारंभ की गई थी? आंध्र प्रदेश में। आंध्र प्रदेश प्रायोगिक रूप से और राजस्थान में ये 2 अक्टूबर 1959 में हुआ था यहाँ पर। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन, पंचायती राज की अनुशंसा किसने की थी? बलवंत राय मेहता समिति ने। देखना क्वेश्चन को पलट कर दे रहे हैं, हालांकि अर्थ वही रहता है, इसकी लैंग्वेज थोड़ी बदल देते हैं। <clears throat> नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, जिस समिति में लोकतांत्रिक विकेंद्रीकरण और पंचायती राज की सिफारिश की उसका नाम क्या था? लोक, ये बलवंत राय मेहता समिति। फिर से चेंज होकर थोड़ी लैंग्वेज ऐसे पूछा गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, बलवंत राय मेहता समिति के सुझाव दिया था कि पंचायती राज की संरचना में होने चाहिए गांव, ब्लॉक और जिला स्तर। आपको पता है कि तीन स्तर होते हैं, पहले कौन होंगे? गांव होते हैं, फिर बीच में ब्लॉक हो जाएंगे और ये जिला होते हैं। ये तो जिला स्तर होगा और ये ब्लॉक होता है, ब्लॉक, और ये ग्राम हो जाएगा ग्रामीण स्तर पर। नेक्स्ट, भारत में त्रिस्तरीय पंचायती राजतंत्र की सिफारिश किसने की थी? बलवंत राय मेहता समिति ने। तो तरह तरह से क्वेश्चन पूछा गया है। अशोक मेहता समिति ने पंचायती राज के लिए किस प्रतिमान की संस्तुति की थी? द्विस्तरीय, टू टियर्ड, की दो स्तर होने चाहिए, दो स्तर। इसका मतलब क्या होना चाहिए? या तो गांव होना चाहिए या फिर बस जिला होना चाहिए, गांव के बाद जिला होना चाहिए, ब्लॉक ना बीच में होने चाहिए। ये उन्होंने सिफारिश की थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पंचायतों का संवैधानिक दर्जा प्रदान किया गया था, तो अनुच्छेद नंबर 243 में भी और भाग 9, अनुच्छेद 243 भाग 9 आर्टिकल नंबर 40 और ये अनुसूची नंबर 11 और 12 में यहाँ पर इसका उल्लेख दिया है पंचायती राज का। नेक्स्ट, संविधान का कौन सा संशोधन पंचायती राज व्यवस्था से दृढ़ करने के लिए किया गया था? तिहत्तरवां संविधान संशोधन कब हुआ? उन्नीस सौ बानवे में हुआ था और इसकी सिफारिशों को जो अपनाया गया उन्नीस सौ तिरानवे में अपनाया गया था और उन्नीस सौ चौरानवे में हमने इसको पूरे भारत में लागू कर दिया था। इसको 24 अप्रैल 1994 को किया था। तो इस दिवस को 24 अप्रैल को हम क्या मनाते हैं? पंचायती राज दिवस, पंचायती राज दिवस मनाते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा, किसके द्वारा तीन स्तरीय पंचायती राज व्यवस्था को संवैधानिक दर्जा दिया गया था? तो तिहत्तरवां संविधान संशोधन अधिनियम उन्नीस सौ बानवे।
नेक्स्ट, संविधान का तिहत्तरवां संशोधन द्वारा पंचायतों को निर्दिष्ट किए जाने वाले कार्य किसमें वर्णित है? ग्यारहवीं अनुसूची में। तो ग्यारहवीं अनुसूची कब जोड़ी गई थी? जब तिहत्तरवां संविधान संशोधन हुआ था। नेक्स्ट, त्रिस्तरीय, तीन स्तरीय पंचायती राजतंत्र में शामिल ग्राम सभा, पंचायती राज समिति और जिला परिषद ये होती हैं। तो ये पहले नंबर पर हो जाएगी, दूसरे पर और ये तीसरे पर हो जाएगी। नेक्स्ट, पंचायत चुनाव होते हैं प्रत्येक गांव पाँच वर्षों बाद होते हैं, है ना, पाँच वर्ष बाद पंचायत के चुनाव, वैसे नगर पालिका की भी तभी होंगे और ये भी। तो एक गांव के दो, कभी कभी दो गांव का एक प्रधान भी बन जाता है, यानी कि वहाँ पर ये पंचायत समिति नहीं होती तब। नेक्स्ट क्वेश्चन है, यदि पंचायत भंग होती है तो किस अवधि के अंदर निर्वाचन होना है? छः महीने के अंदर नया चुनाव होना है, ये क्वेश्चन आया हुआ है। तो देखना कितने अच्छे सब क्वेश्चन दिए हुए हैं आपको, तो काफ़ी इसी से मिल जाएंगे, आप नोट करते रहिए बस इस साथ साथ, है ना। वीडियो चाहे दो बार में आपको देखनी पड़ जाए, लेकिन ये नोट करना है आपको और बार बार रिविजन करना पड़ेगा, तब याद रहेंगे क्वेश्चंस। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पंचायत चुनाव कराने का निर्णय किसके द्वारा किया जाता है? राज्य सरकार का। तिथि की जो घोषणा करती है वो राज्य सरकार करती है। नेक्स्ट, उत्तर प्रदेश में पंचायती राज संस्थाओं में महिलाओं के लिए आरक्षित स्थानों की संख्या कितनी है? कुल स्थानों का एक तिहाई, यानी कि तैंतीस दशमलव तीन तीन प्रतिशत, तैंतीस दशमलव तीन तीन प्रतिशत इनका रहता है, एक बटा तीन भाग का ये। ये व्यवस्था कब की गई थी? जब तिहत्तरवां संविधान संशोधन हुआ था। तिहत्तरवां संविधान संशोधन उन्नीस सौ बानवे में हुआ था, जब ग्यारहवीं अनुसूची जोड़ी गई थी, तब वह व्यवस्था थी कि महिलाओं को एक तिहाई रिजर्वेशन दिया जाएगा। संविधान का कौन सा अनुच्छेद पंचायती राज स्थापित करने का उपबंध करता है? अनुच्छेद नंबर चालीस में। तो चालीस में है, दो सौ तैंतालीस में, और भाग नंबर कौन सा है? भाग नंबर ग्यारह, और इसका भाग कौन सा आ जाएगा? भाग नंबर चार, और एक है अनुसूची, इसमें कौन सी है? अनुसूची नंबर ग्यारह। तो ये इतनी जगह इसका उल्लेख दिया गया है। तिहत्तरवां संविधान संशोधन इसी से संबंधित है। तो आर्टिकल नंबर फोर्टीन, फोर्टी के साथ साथ आप टू फोर्टी थ्री और भाग ग्या-, भाग नौ, सॉरी, भाग नौ और अनुसूची इसमें ग्यारह, ये भी आपको नोट करना है। नेक्स्ट, पंचायती राज संस्थाएं अपनी निधि हेतु निर्भर रहती है सरकारी अनुदान पर। इनको आमदनी कहाँ से होगी? जैसे ग्राम प्रधान कुछ टैक्स भी लगाता है, लेकिन जो सरकारी अनुदान, जो सरकार की तरफ से पैसा मिलता है, वही विकास के कार्यों में लगाया जाता है। नेक्स्ट, <clears throat> ग्राम पंचायत की आय का स्रोत क्या है? मेला और बाजार के कर। जो मेले लगते हैं या बाजार लगते हैं उन पर जो टैक्स लगाते हैं ग्राम पंचायत के, या तालाबों पर लगने वाला कर या चारागाहों पर लगने वाला कर, ये भी यही आ जाएगा। तो ये किस में है? पंचायती राज में। तो इससे काफ़ी आपको क्वेश्चन मिलने की संभावना है। आप अगर चाहें तो क्वेश्चन मिला लीजिए, अगर उससे पेपर में आपको मिलता है तो ये वीडियो देखिए, वरना इग्नोर कीजिए, कोई नहीं ऐसी बात। पंचायत समिति के सदस्य प्रत्यक्ष रूप से जनता द्वारा मनोनीत किए जाते हैं, है ना। पंचायत समिति जो बनती है इसके जनता द्वारा मनोनीत ना होकर चुने जाते हैं, चुनाव, इनका निर्वाचन या चुनाव होता है। मनोनीत शब्द गलत लिखा गया उसमें देखिएगा आप। मेयर का कार्यकाल कितने वर्ष का होता है? पाँच वर्ष का। मेयर कहाँ बनता है? जो महानगर होते हैं, महानगर, नगर का क्या बनता है? चेयरमैन, और महानगर का मेयर, या हिंदी में इसको पार्षद भी बोलते हैं, पार्षद। नेक्स्ट क्वेश्चन, सहकारी समिति का प्रावधान संविधान के किस भाग में है? तो सहकारी समिति किस में आ जाएगी? भाग नौ ख में आएगी, नौ बी जोड़ी गई थी सहकारी समिति, यानी कि जो मिलजुल कर जो आ, किसान समिति चलती हैं उससे संबंधित है। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी नाइन, प्रत्येक सहकारी समिति के बोर्ड के चुने गए सदस्यों और उनके पदाधिकारियों का कार्यकाल कितना होता है? पाँच वर्ष का होता है। इसका ग्राम प्रधान का भी पाँच वर्ष का होता है और इनका भी जो डेलीगेट्स बनते हैं। योजना आयोग का गठन कब हुआ था? मार्च उन्नीस सौ पचास को योजना आयोग का हुआ। राष्ट्रीय विकास परिषद का गठन कब हुआ था? उन्नीस सौ बावन में हुआ था, जिसे नीति आयोग को NDC, national development council, NDC बोलते हैं इसको। फुल फॉर्म क्या हुई? नेशनल डेवलपमेंट काउंसिल, राष्ट्रीय विकास परिषद। इसके अध्यक्ष प्रधानमंत्री होते हैं, पीएम, है ना। और नीति आयोग जो योजना आयोग है उसकी जो प्रारूप है उनको अंतिम रूप से मंजूरी देता है। नेक्स्ट, एक वर्ष में कितनी बार राष्ट्रीय विकास परिषद की बैठक होना अनिवार्य है? तो दो बार होना है, इसमें <clears throat> छः महीने का बीच में टाइम हो सकता है। राष्ट्रीय परिषद का गठन कब हुआ था? उन्नीस सौ, राष्ट्रीय विकास परिषद है, राष्ट्रीय विकास परिषद उन्नीस सौ बावन। ये क्वेश्चन गलत, छोड़िए आप इसको, ये गलत हो गया क्वेश्चन। नेक्स्ट, केंद्रीय अन्वेषण ब्यूरो है ना, CBI, central bureau of investigation, CBI जिसको कहते हैं। सीबीआई की स्थापना कब हुई थी? नाइनटीन सिक्सटी थ्री में हुई थी। ये हमारी एक खुफिया एजेंसी होती है। केंद्रीय सतर्कता आयोग CVC, CVC central vigilance commission, केंद्रीय सतर्कता आयोग की स्थापना कब हुई थी? नाइनटीन सिक्सटी टू में हुई, सिक्सटी फोर में, उन्नीस सौ चौंसठ में। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा, केंद्रीय सतर्कता आयुक्त का कार्यकाल कितने वर्ष का होता है? चार वर्ष का या पैंसठ वर्ष की अधिकतम आयु जो भी पहले हो, है ना। पैंसठ वर्ष की अगर अधिकतम आयु है तो कार्य कार्यकाल चार वर्ष वैसे गिना जाएगा। मान लो किसी की एज है उसमें साठ वर्ष, तो अगर ये साठ वर्ष की आयु का है पूरे चौंसठ वर्ष तक रहेगा, यानी कि चार वर्ष आ जाएगा कार्यकाल। लेकिन अगर वो तिरसठ वर्ष का है, अब केवल दो वर्ष ही कार्य करेगा, चूँकि पैंसठ वर्ष अधिकतम आयु भी होनी है, इसमें दो वर्ष का ही कार्यकाल रहेगा। चार वर्ष का कार्यकाल या अधिकतम पैंसठ वर्ष की अधिकतम आयु जो भी पहले हो वो इसका कार्यकाल माना जाता है। नेक्स्ट, विश्वविद्यालय अनुदान आयोग का गठन कब हुआ था? नाइनटीन फिफ्टी सिक्स में हुआ था, है ना। राधाकृष्णन आयोग की सिफारिश पर यूजीसी, यूनिवर्सिटी ग्रांट कमीशन, विश्वविद्यालय अनुदान आयोग, जिसका कार्यालय कहाँ पर है? दिल्ली में। <clears throat> नेक्स्ट है, भारतीय पशु कल्याण बोर्ड का मुख्यालय कहाँ पर? चेन्नई में। और नेशनल डेयरी अनुसंधान केंद्र कहाँ है? करनाल में, ये अलग से। <clears throat> नेक्स्ट, इसमें केंद्रीय प्रदूषण नियंत्रण बोर्ड है ना, सेंट्रल पोल्यूशन कंट्रोल बोर्ड का गठन कब हुआ था? नाइनटीन सेवेंटी फोर में। इसका मुख्यालय कहाँ है? दिल्ली में। इसमें से कौन से राष्ट्रीय आपदा प्रबंधन प्राधिकरण है ना, जो नेशनल डिजास्टर मैनेजमेंट होता है, इसका प्रबंधन का अध्यक्ष कौन होता है? प्रधानमंत्री। ये क्वेश्चन कई परीक्षाओं में आया है, नंबर फोर्टी। नेक्स्ट देखिएगा आप, अगला क्वेश्चन है, राष्ट्रीय ध्वज कब अंगीकृत किया गया था, है ना, कब लागू किया गया था? तो 22 जुलाई सन उन्नीस सौ सैंतालीस को होता है राष्ट्रीय ध्वज, है ना। राष्ट्रीय ध्वज का कितना होता है? और ये तीन अनुपात दो का अनुपात, तीन अनुपात दो, यानी कि लंबाई अगर तीन मीटर है तो चौड़ाई दो मीटर हो जाएगी उसमें, या अगर ये छः है तो ये चार हो जाएगी अनुपात। और इसमें जो केसरिया रंग होता है ये किसका प्रतीक होता है? त्याग का प्रतीक। वाइट होता है शांति का प्रतीक, और ग्रीन होता है समृद्धि का, प्रोस्पेरिटी, है ना। और इसमें जो वाइट, ये इसमें चक्र जो दिया गया है, चक्र में कितनी तिल्लियां हैं? चौबीस तिल्लियां होती हैं, चौबीस स्पोक्स होते हैं। तो देखना आगे, राष्ट्रीय ध्वज की लंबाई चौड़ाई का अनुपात कितना है? तीन अनुपात दो। एक बार ये SSC में क्वेश्चन ये भी पूछा गया है SSC में, चौड़ाई तथा लंबाई का अनुपात, चौड़ाई तथा लंबाई का अनुपात क्या हो जाएगा? तो चौड़ाई कितनी है? दो, और ये अनुपात तीन, तब इसका आंसर कितना? दो अनुपात तीन, और जनरली क्या? तीन अनुपात दो, यानी कि शुरू में हम लंबाई को बोलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, राष्ट्रीय ध्वज के धर्म चक्र में कितने अर या स्पोक्स हैं, तिल्लियाँ कितनी होती हैं? तो कितनी है? चौबीस, चौबीस तिल्लियाँ हो जाएंगी, जो किसका प्रतीक है? प्रगति का प्रतीक। क्वेश्चन है कि ध्वज में या राष्ट्रीय चिन्ह में जो चक्र होगा किसका प्रतीक है? ये उसका प्रगति का, है ना, ग्रोथ का, या हम प्रोग्रेस कितनी करते हैं। <clears throat> नेक्स्ट इसमें भारत का राजकीय प्रतीक क्या है? चार शेरों वाला अशोक स्तंभ, ये कहाँ पर? सारनाथ से लिया गया है, ये सारनाथ से लिया गया है। और अशोक का लोह स्तंभ लेख है, लोह स्तंभ लेख, लोह स्तंभ लेख, यानी कि इसको कहेंगे आ, ये आयरन एडिक्ट या आयरन, आ, ये मेजर आयरन एडिक्ट अशोक के अभिलेख थे, तो उसमें कुछ पत्थरों पर बनवाए थे, कुछ उसने पिलर उसके बनवाए। नेक्स्ट है क्वेश्चन, भारत की सरकार ने राष्ट्रीय प्रतीक को किस दिन ग्रहण किया था? छब्बीस जनवरी उन्नीस सौ पचास को, जो हमारा राष्ट्रीय प्रतीक चिन्ह है, यानी कि अशोक की लाठ स्तंभ। तो हमने ये जो क्वेश्चन है ये चैप्टर वाइज हमने तैयार किए हैं और काफ़ी इसमें कलेक्शन में देखना मेहनत लगी है, आप इनको नोट करते रहिए। क्वेश्चन नंबर 46, राष्ट्रीय गान में संक्षिप्त संस्करण की अवधि कितनी होती है, यानी कि कब तक पढ़ा जाता है? बाईस ये बावन सेकंड का समय लगता है, है ना, जनगण मन में। और राष्ट्रीय गान जो होता है हमारा, राष्ट्रीय गान में वंदे मातरम में लगती है पैंसठ मिनट। तो अगला ही क्वेश्चन है फिर देखना, वंदे मातरम मूल रूप से किस भाषा में? एक तो संस्कृत भाषा में, और समय कितना लगता है? ये लगता है पैंसठ सेकेंड। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन है, राष्ट्रीय पंचांग कैलेंडर किस पर आधारित है? शक संवत पर। देखना जो शकों ने चलाया था, जो कुषाणों ने चलाया था यहाँ पर। तो क्वेश्चन है कि इसका पहला महीना कौन सा होता है? तो पहला महीना कौन सा है, यानी कि चैत्र का महीना। और ये कब से शुरू होगा? अप्रैल से होता है शुरू, लगभग मार्च और अप्रैल के, यानी कि 25 मार्च के बाद कभी भी हो सकता है। तो पहला महीना कौन सा? चैत्र। और एक इसमें अंतिम महीना याद कीजिए फाल्गुनी, फाल्गुनी यानी कि फरवरी को कहेंगे, फरवरी से मार्च तक होता है, फरवरी, फरवरी से मार्च तक।
है ना। तो ये दूसरा महीना फिर बैसाख, तीसरा महीना ज्येष्ठ, फिर आषाढ़, श्रावण, भाग पर जिसको हम भादो बोलते हैं, अश्विन को क्वार बोलते हैं, और कार्तिक, और नौवां महीना आ जाएगा इसमें मार्गशीर्ष, मंगशीर्ष जिसको हम अपनी देसी भाषा में बोलते हैं, और पो या पोष, है ना, पोष, और एक माघ हो जाएगा इसमें, है ना। अंतिम महीना कौन सा होगा? फाल्गुन या फागुन। तो ये कौन से हमारे शक संवत पर आधारित है और इसका पहला महीना कौन सा है? राष्ट्रीय कैलेंडर किस महीने से शुरू होता है? तो चैत्र माह से होगा, ये चैत्र माह इसका पहला हो जाएगा। तो सारे क्रमवार इसमें लिखे गए हैं, तो आप चाहे तो ये नोट कर लीजिए। नेक्स्ट इसमें क्वेश्चन है लास्ट वन, <clears throat> कौन भारत के राष्ट्रीय फल का वैज्ञानिक नाम है? फल मैंगोफेरा यानी कि आम, आम का वैज्ञानिक नाम क्या होता है? मैंगीफेरा, ये आम हो जाएगा। तो ये इस तरीके से हमने इसके 50 क्वेश्चन तैयार किए हैं। तो मैं आशा करता हूँ आपकी समझ आए होंगे और इनको नोट करते रहिए। रिवीजन हमें करना पड़ेगा। देखना जो हम नोट करते हैं या वीडियो देखते हैं, सिर्फ ये हम याद रखने के लिए, याद करना और याद रखना दोनों अलग-अलग चीज़ें हैं। हम जो नोट्स बनाते हैं, वीडियोस देखते हैं या कहीं से भी हम बुक्स पढ़ते हैं, ये सब इसलिए ताकि हमारे याद हो जाए। अब आज की जो बात हो रही है एट ए प्रेजेंट, ये तो याद होने की बात होती है। अब ये 2 महीने बाद याद रहता है या नहीं, याद करना और याद रखना दोनों अलग-अलग बातें हैं। नोट्स बनाने का मीनिंग सिर्फ ये है कि जल्दी से हमारे अच्छे से वो याद हो जाए। अब उसका जो रिवीजन बार-बार करते हैं, रिवीजन बार-बार करने से ही आपको ये लॉन्ग टाइम तक याद रहेगा। तो आप इसे नोट करते रहिए। मैं आशा करता हूँ आपकी समझ आया होगा। हम आपके उज्जवल भविष्य की कामना करते हैं। इसी के साथ ये वीडियो समाप्त करना चाहेंगे। Okay, thank you.